नमस्कार, मैं हूं विदिशा शांडिल्या और आप सब देख रहे हैं Samachar Express. कृषि कानूनों के विरोध में चल रहा किसान आंदोलन आज 43वें दिन में प्रवेश कर गया है। कड़कड़ाती सर्दी तथा बारिश भी किसानों के हौसलों को टस से मस नहीं कर पाई। जहां युवा किसान इस लड़ाई में शुरुआत से बुजुर्ग किसानों के साथ डटे हुए हैं, वहीं बच्चे और महिलाएं भी कदम से कदम मिलाकर इस आंदोलन में अपनी भागीदारी दे रहे हैं। आपको बता दें कि किसानों ने ये आंदोलन 26 नवंबर को शुरू किया था। इस बीच कई बार किसानों और सरकार के बीच बातचीत भी हो चुकी है, लेकिन अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा जा सका है। इसी आंदोलन की कड़ी में आज किसान ट्रैक्टर रैली निकाल रहे हैं। इस रैली में किसानों के कई जत्थे शामिल हैं, जो सिंघू बॉर्डर से टीकरी बॉर्डर, टीकरी बॉर्डर से कुंडली, गाजीपुर से पलवल तथा मेवात से पलवल की तरफ प्रस्थान करेंगे। किसानों का कहना है कि उन्होंने इस रैली में साठ हजार ट्रैक्टरों का प्रयोग किया है। इस बड़ी ट्रैक्टर रैली को देखते हुए जहां पुलिस ने कुंडली मानेसर पलवल टोल प्लाजा पर सुरक्षा के कड़े प्रबंध कर दिए हैं, वहीं दिल्ली बॉर्डर की सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है। किसानों ने कहा कि अगर अब भी सरकार ने उनकी मांगे पूरी नहीं की तो वे 26 जनवरी को फिर से ट्रैक्टर रैली निकालेंगे, जिसके लिए हरियाणा के किसान संगठनों द्वारा प्रत्येक गांव से 10 महिलाओं को बुलाया जाएगा। वहीं उत्तर प्रदेश के किसानों का कहना है कि 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली का नेतृत्व महिलाएं ही करेंगी, जिसके लिए लगभग 250 महिलाएं ट्रैक्टर चलाने का प्रशिक्षण ले रही हैं। आपको बता दें कि किसानों की सरकार के साथ नौवें दौर की बैठक कल यानी 8 जनवरी को होगी। इससे पहले 8 बार किसानों और सरकार के बीच बातचीत हो चुकी है, जो बेनतीजा रही। बता दें कि 30 दिसंबर को हुई सातवें दौर की बैठक में किसानों व सरकार के बीच 4 में से 2 मुद्दों पर सहमति बनी थी। फिर 4 जनवरी की बैठक में कोई नतीजा नहीं निकल सका था। उधर सुप्रीम कोर्ट में किसानों के मुद्दे पर अगली सुनवाई 11 जनवरी को होगी। अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या कल यानी 8 जनवरी को बैठक में इस मुद्दे का कोई समाधान निकल पाएगा या अभी तक हुई 8 बैठकों की तरह ये मीटिंग भी बेनतीजा रहेगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का भी सभी को बेसब्री से इंतजार है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा।
अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number nine eight one seven zero nine eight one eight zero.